आउटस्टैंडिंग लेवल की, बहुत अच्छे लेवल की pedogogy आई थी। इस चीज़ को हम स्वयं स्वीकार करते हैं। इतनी हाई लेवल की pedogogy मैंने इवन केंद्रीय विद्यालय के ctet के जो, सॉरी ctet कह रहा हूँ, जो आपका grade, आपका इसका एग्ज़ाम होता है टीजीटी का, तो टीजीटी के एग्ज़ाम में इतनी अच्छी pedogogy आती है। उसके अलावा इतनी बेहतर pedogogy, इतनी ज़्यादा रटने वाली कह दीजिए, वो कभी नहीं आई pedogogy. तो pedogogy के बारे में जो मेरे विचार हैं कि pedogogy देखिए दो तरीके की होती है। एक pedogogy वो जो होती है जो एक्सपेरिमेंटल बेस हुआ करती है। माइक आप लोग ऑफ रखेंगे, जब अपनी बात आपको कहना हो तो आप लोग ऑन करके अपनी बात कहिएगा, क्योंकि <clears throat> वीडियो रिकॉर्डेड रिकॉर्डेबल है और डिस्टर्ब भी होता है, यहाँ वहाँ की नॉइस आती है।
डिस्टर्ब होता है। सर इसको बाद में देख सकते हैं क्या सर?
बिल्कुल बिल्कुल ये रिकॉर्डेबल रहेंगे, है ना, इसको आप बाद में देख सकेंगे।
जी सर, ये कहाँ देख सक- ये कहाँ देख सकते हैं अपन?
आपको मैं लिंक इसी ग्रुप में देता हूँ ना, इसी ग्रुप में आपको लिंक आती है, उसमें आप लोग विजिट करिए, है ना।
जी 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 ओके।
चलिए, तो सबसे पहले <clears throat> मैं आपको अपना परिचय दे दूं। मेरा नाम लोकेश खंडेलवाल है। मैं लगभग सत्रह वर्षों से या सत्रह से भी ज़्यादा, अठारहवां वर्ष है मेरा। मैं आपको यहाँ पे मैं टीचिंग की सर्विसेज दे रहा हूँ इस, और मैं अभी अभी मैं एजुकेशन साइकोलॉजी में दो चार साल ही मुझे इसमें कंटिन्यू करते हुआ है, क्योंकि मेरा ध्यान जो है इस तरफ की प्रतियोगी परीक्षाओं में गया है। इसके पहले मैंने Armypublicschool AWES का टेस्ट मैंने क्वालिफाई कर रखा है। Okay, MPTET grade one मेरी, उसमें भी मेरी टेंथ रैंक है, उसमें भी मैंने क्वालिफाइड किया है। Okay, MPTET grade two में मेरी सेवन हंड्रेड रैंक है। देन इसके बाद आपका जो आपका केंद्रीय विद्यालय होता है, केंद्रीय विद्यालय में भी मैं दो हज़ार अठारह और दो हज़ार सोलह का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर चुका हूँ। तो <clears throat> ये नॉलेज जो है मेरे पास, मैं आप लोगों को शेयर करने की कोशिश करूँगा।
सर क्या varg 3 mptet varg 3 में क्या इसी लेवल की pedogogy आएगी, संभावना है?
बिल्कुल आएगी वो तो, देखिए क्यों नहीं आएगी, क्योंकि भाई चालीस क्वेश्चन जो हैं आपके, forty question, I think thirty question, हाँ तीस क्वेश्चन जो हैं वो आपके pedogogy के लिए रिजर्व हैं, बिल्कुल ही रिजर्व हैं। तो आना क्यों नहीं है भाई, बिल्कुल आएगी ना तीस क्वेश्चन। varg 3 का जो पैटर्न रहेगा बिल्कुल ctet के जैसा रहेगा। जो ctet का आपका पेपर हुआ करता है वो उसी से उठा करके आपको varg 3 का पेपर बनाएंगे।
नहीं सर, varg 2 का जैसे पीडीपी आई है उसी तरह की
हम्म हाँ देखिए टीम तो वही है जो बनाने वाली, जो आपकी एक तरीके से ये कहना चाहिए, नहीं नहीं व्यापम की टीम है तो बहुत कुछ, जैसे कि कुछ टॉपिक हैं, माइक क्वेश्चन पूछने के बाद प्लीज़ माइक ऑफ कर लीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब आप वीडियो देखेंगे ना तो उसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ जाती है, तो मज़ा नहीं आएगा आप लोगों को ही।
चेंज हो गई है ना, इस बार चेंज हो गई है, पेपर एजेंसी चेंज हो गई।
सो वर्ग जो दो के, वर्ग के दो के कुछ क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा फायदा देंगे। एग्जाम्पल जैसे आपका है बाल मनोविज्ञान, या कहना चाहिए बाल केंद्रित शिक्षा, जिसको चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन कहते हैं। भाई उसमें है क्या, उसमें सीधी सीधी बातें हैं। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में जो varg 2 में है वो varg 3 में है, ओके, वो बिल्कुल वही आने वाला है। वाइगोत्स्की की थ्योरी वैसी की वैसी आने वाली है, जीन पियाजे की थ्योरी वैसी की वैसी आने वाली है। तो कुछ चीज़ों में बिल्कुल भी बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेगा, है ना। और लोग कहते हैं, मुझे समझ में आता है कि यार जब pedogogy पढ़ो तो पूरी पढ़ो, क्या उसमें 1 2 और 3 उतना कुछ ज़्यादा फर्क नहीं आता है। पीजीटी वालों को जो आ, होते हैं वो थोड़ी सी उनकी pedogogy बदल जाती है, मगर 2 और 3 में भाई ना के बराबर अंतर है, है ना, बिल्कुल ना के बराबर अंतर है। बल्कि 2 का पार्ट कॉमन रहता है, 3 वाले पार्ट में कुछ ऐड हो जाता है, क्योंकि 3 में छोटे बच्चे रहते हैं तो छोटे बच्चों वाला जो पार्ट होता है वो जो सेंसरी मोटर स्टेज है, जिसे आप लोग क्रियात्मक अवस्था बोलते हैं, है ना, वो जो होती है वो जुड़ जाया करती है। प्राइमरी एजुकेशन जो है वो जुड़ जाया करता है। तो अब हम पूरे तरीके से बिल्कुल varg 2 का क्वेश्चन हल करवाएँगे, उसमें varg 3 के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो भी बताएँगे आपको कि ये वाला टॉपिक कर लीजिए, उसको डिटेल करेंगे।
सर varg 2 का क्वेश्चन हल करवाएँगे ना?
कुछ क्वेश्चन बिल्कुल के बिल्कुल रटने वाले होंगे, उनको आप बिल्कुल भी कुछ नहीं कर सकते हैं, उनको आपको एज इट इज रटने वाला जाना पड़ेगा। जैसे कि मनोविज्ञान के जनक कौन है, है ना, सोशल लर्निंग थ्योरी किसने दी है, है ना, आपकी व्यवहारिक थ्योरी किसने दी है, तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, उनको आपको बिल्कुल वैसे का वैसे याद करना पड़ेगा। मतलब रोट लर्निंग वाली प्रोसेस है, उसको आपको याद करना पड़ेगा, उसको लेके आपको ज़्यादा टेंशनाइज नहीं होना है।
Thank you sir, thank you.
और याद रखिए 30 क्वेश्चन आते हैं, 30 क्वेश्चन में से 25 क्वेश्चन आपके जो रहेंगे वो बगैर रोट लर्निंग के रहेंगे, या 20 तो बिना रटने वाले रहेंगे, जो थोड़े से एक्सपेरिमेंटल रहेंगे, जो थोड़ा सा हिंट करेंगे। जब अभी मैं आपको पेपर कराऊँगा ना तो आपको थोड़ा सा एक आइडिया लगेगा कि पेपर एक्चुअली करते कैसे हैं। हम यहाँ पे जो पढ़ते हैं और एग्जाम में जो जा कर के करते हैं बहुत सीन अलग रहता है। हड़बड़ाहट में हम कम से कम नहीं तो 10 से 15 क्वेश्चन गलत करके आते ही आते हैं, चाहे कितना बढ़िया स्टूडेंट हो, वो हड़बड़ाहट का वहाँ का सीन जो रहता है वो अलग रहता है। तो हम कोशिश करेंगे कि आराम आराम से क्वेश्चंस को देख सके। चलिए को ना गवाते हुए जल्दी से सवालों पे चलते हैं। ओके, इसके बाद इसका पीडीएफ में भी आपको शेयर कर दूँगा ग्रुप में। चलिए पहला क्वेश्चन देखिएगा, एक child development and pedagogy यानी शिक्षा शास्त्र के बारे में बात करेंगे हम यहाँ पे। फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, which of the following is not a child centred learning practice. इसमें से बाल केंद्रित अधिगम का अभ्यास कौन सा नहीं है? मतलब जो बाल केंद्रित शिक्षा है उसमें से कौन सी पार्ट है जो आपकी बाल केंद्रित शिक्षा को सपोर्ट नहीं करती है, कौन सी line? First, make the student more active in acquiring knowledge and skill. ज्ञान और कौशल अर्जित करने में छात्र को अधिक सक्रिय बनाना। अरे भैया कोई सी भी शिक्षा हो वो बच्चे को ज्ञान और कौशल अर्जित करने के ही लिए कराई जाती है, चाहे वो बाल केंद्रित हो, चाहे ज्ञान केंद्रित हो, चाहे कैसे केंद्रित हो। तो ये आंसर मुझे नहीं लग रहा है। इसमें कह रहा है अभ्यास नहीं है। अब देखो भैया यहाँ पर इस नहीं का बहुत बड़ा मीनिंग है, ये नॉट का बहुत बड़ा मीनिंग है। मतलब इस क्वेश्चन में जिसमें नॉट आए तो पहले दिमाग में घंटी बज जानी चाहिए कि आपको गलत ऑप्शन का चुनाव करना है। ये तो सही है, मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा, ये सही वाला है।
ओके, अगला, ठीक है ना, अगला क्वेश्चन है make the student more aware of what they are doing, what and why they are doing. मतलब छात्र पर केंद्रित की बात कर रहे हो कि छात्र क्या चाह रहा है, छात्र का इंटरेस्ट यहाँ पर शो हो रहा है, बच्चों के छात्र को इस बारे में अधिक जानकारी देना कि वे क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं। एग्जैक्टली बाल केंद्रित अधिगम यही तो है कि बच्चे को छोड़ दो, ओके, और बच्चों को करने दो, बच्चे को अपने हिसाब से सीखने दो। Okay, then working under teacher direction and decision, शिक्षक के निर्देश और निर्णय के तहत काम करना बिल्कुल गलत। चाइल्ड ये बिल्कुल, ये बिल्कुल ग-, बिल्कुल ये मतलब यहाँ पर हमें गलत का चुनाव करना है तो अपना आंसर सही वाला यही होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर टीचर्स का डिसीजन मतलब टीचर एक तरीके से अपने हिसाब से क्लास चला रहा है।
यही है सर, यही सही।
नो नो, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन में टीचर की मनमानी नहीं चलेगी। ओके, देन अगला, focus on interaction such as use of tutorial and other discussion group. हाँ, ये एक्टिविटी है, ये तरीका हो सकता है, ये एक तरीका है। डिस्कशन क्या करना है, ग्रुप बनाना आप करो, जितना उधम आपको क्लास में करना है, बच्चों के ग्रुप बनवाइए, है ना, उनके पीयर्स बना दीजिए, है ना, अलग अलग एक्टिविटी कराइए, उनको ट्यूटोरियल इत्यादि दे दीजिए, वो सब करना है। विमर्श यानी कि आपस में उनका डिस्कशन कराइए, ये एक टूल बन सकता है, ये एक औजार है, मगर जो यहाँ पर शिक्षक की इन्वॉल्वमेंट एज अ डिक्टेटर नहीं है, शिक्षक जो है एज अ डिसीजन नहीं दे रहा है, डायरेक्शन नहीं दे रहा है, काम बच्चे ही कर रहे हैं। तो इसका करेक्ट आंसर थ्री होना चाहिए। लेट्स सी द आंसर क्या है भाई। सो करेक्ट आंसर है working the teachers direction and decision. Yes, तो मैं मानूँगा इस क्वेश्चन को बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि बाल केंद्रित चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन से आपको क्वेश्चन बनना ही बनना है। grade 3 में हो चाहे किसी भी एग्जाम में हो, चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन टीजीटी और पीआरटी में आता ही आता है, आना ही है। याद रखिएगा, बच्चों की रुचि के हिसाब से काम किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पर अपन ने वन मार्क्स उठा लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसका उपयोग मनोवृत्ति के प्रशिक्षण, भाई किसका एटीट्यूड का टेस्ट है। याद रखिएगा एप्टीट्यूड अलग होता है, एटीट्यूड अलग होता है। एटीट्यूड वर्ड आपने यूज भी किया होगा। मनोवृत्ति, किसी का एटीट्यूड बहुत ही, अ, हठीला होता है, बहुत ज़्यादा, अ, इगोरेस्टिक होता है, ये है ना, इगोएस्टिक बंदे होते हैं जिनका एटीट्यूड ही गड़बड़ होता है, ज़मीन के नीचे नहीं चलते हैं, ये एटीट्यूड वाली बात होती है। एंड दूसरी बात क्या होता है, एप्टीट्यूड। एप्टीट्यूड का मतलब होता है अभिवृत्ति, है ना, एटीट्यूड का मतलब होता है अभिवृत्ति। जैसे कि किसी का एप्टीट्यूड है वो बहुत डिसिप्लिन्ड रहता है, तो उसका एप्टीट्यूड किसको सपोर्ट करेगा, उसका एप्टीट्यूड सपोर्ट करेगा कि भैया तू फौज में जा, तेरे को डिसिप्लिन्ड जीवन बहुत पसंद है, वो एप्टीट्यूड उसका क्या रहेगा, डिसिप्लिन में जाओ। किसी का एप्टीट्यूड होता है, अभिवृत्ति होती है हमेशा मजाक करने की, है ना, तो उसे कॉमेडी में जाना चाहिए। किसी का एप्टीट्यूड ड्रामेटिक होता है, अलग-अलग एप्टीट्यूड वाले बच्चे होते हैं। किसी का साइंटिफिक एप्टीट्यूड होता है, किसी का ओरेटिव एप्टीट्यूड होता है, बहुत नेतागिरी देते हैं, हर जगह बोला करते हैं, तो ये एटीट्यूड कहलाता है, इसको बोलते हैं अभिवृत्ति। चलिए तो बात करते हैं अभिवृत्ति की। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अभिवृत्ति का परीक्षण किससे किया जाता है। ओके, अभिवृत्ति का परीक्षण फर्स्ट एप्टीट्यूड। अब भैया देखो यहाँ पर बात एटीट्यूड की हो रही है और पहले ही धर दिया एटीट्यूड, एटीट्यूड की बात हो रही है और एप्टीट्यूड रख दिया, बिल्कुल गलत, हो ही नहीं सकता, कभी नहीं हो सकता है। ओके, अचीवमेंट टेस्ट क्या है भैया? अचीवमेंट टेस्ट जो होता है वो उपलब्धि परीक्षण एक प्रकार के मूल्यांकन का होता है, तो ये भी नहीं है अचीवमेंट टेस्ट मूल्यांकन का टाइप है। बुद्धिमत्ता परीक्षण आईक्यू टेस्ट से बुद्धि टेस्ट की जाती है। भैया कहाँ से ये टेस्ट होगा? तो हमारा चौथा बन गया लास्ट ऑप्शन। मेरे को याद नहीं है कि लिकर्ट स्केल क्या होता है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं जानता हूं, मगर अगर मुझे इन तीनों को कैंसिल करने का मौका मिला है तो चौथा ऑप्शन तो होना चाहिए लिकर्ट स्केल। देख लीजिए मैं भी पेपर को पहली बार कर रहा हूँ, करेक्ट आंसर लिकर्ट स्केल। तो मुझे नहीं पता था ये लिकर्ट स्केल क्या है, बट ये तीन कैंसिल हो गए तो चौथा हो जाएगा, ये मेरे को, मेरे को लगा था। तो यहाँ पर एक मार्क्स अभी भी मुझे मिल गए। एप्टीट्यूड अभी क्षमता पेपर परीक्षण होता है, वो नौकरियों के पेपर के लिए होता है, एप्टीट्यूड देखा जाता है। अचीवमेंट टेस्ट एक प्रकार का मूल्यांकन है। आईक्यू टेस्ट भैया बुद्धि परीक्षण किया जाता है, है ना, हम्म, कि बच्चा जो कैसा है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, मल्टीकल्चरल अवेयरनेस। अच्छा भैया ऊपर से क्या समझ में आया? याद रखिएगा आईक्यू पर एक क्वेश्चन पक्का आएगा आपको। बुद्धि इंटेलिजेंस का टॉपिक भैया पढ़ने को बहुत कुछ है, मगर पढ़ना वो है जो एग्जाम में आता है। तो ये टॉपिक लिखते जाइए जो जो आपको खास तौर से पढ़ने हैं। पहला क्या पढ़ा है मैंने आपको? चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, बाल केंद्रित शिक्षा। दूसरा मैंने आपको क्या पढ़ाया? दूसरा मैंने आपको पढ़ाया बुद्धि एवं विकास, ठीक है ना। तो बुद्धि और विकास पे टॉपिक कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है ना। बुद्धि कितने टाइप की होती है, है ना, बुद्धि का बिने सिद्धांत, है ना, स्टर्न का फॉर्मूला, आईक्यू, ये सब कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो जो जो टॉपिक आ रहे हैं उनको करिए। पढ़ने का तो Pedogogy इतनी है कि साल भर पढ़ेंगे तो खत्म नहीं होने वाली। Multicultural awareness in the field of education include the appreciation uh, for and understanding of differences in the state, uh, in a student in terms of their. शिक्षा के क्षेत्र में बहुसांस्कृतिक जागरूकता में उनके, उनके, उनके के संदर्भ में छात्रों के मतभेदों की समझ और सराहना शामिल है। देखिए तीन चार बार इस क्वेश्चन को पढ़िए, पता ही नहीं लग रहा है ये क्या पूछ रहा है क्वेश्चन, ठीक ना। इसको अच्छे से पढ़िए एक बार, फिर ये समझ में आएगा। <clears throat> सराहना शामिल है। हाँ, तो जहां तक मैंने समझा इस सवाल को वहाँ तक ये है कि इस सवाल में, इस प्रश्न में multicultural awareness in the field of education include the appreciation for and understanding of differences in student in terms of their. यहाँ पर यह पता करने की कोशिश की जा रही है कि किन पृष्ठभूमियों की समझ होना चाहिए शिक्षा के क्षेत्र में, किसके लिए मल्टीकल्चरल अवेयरनेस, मतलब एक क्लास में अलग-अलग कल्चर के विद्यार्थी बैठते हैं और एक क्लास में अलग-अलग कल्चर के विद्यार्थी बैठते हैं, उनकी जागरूकता होनी चाहिए, उनकी जागरूकता होनी चाहिए in the field of education क्षेत्र में।
सी नंबर होगा sir.
Okay, includes the appreciation for understanding, और उनके छात्रों के मतभेदों की समझ और सराहना शामिल है। देखते हैं क्या है इसका आंसर। स्किल्स एंड एबिलिटीज, विशेष आवश्यकताएँ और उपहार, सामाजिक आर्थिक स्थिति, धार्मिक पृष्ठभूमि एंड व्यवहार एवं स्वभाव। क्योंकि यहाँ पर कल्चर की बात हो रही है तो कल्चर में सामाजिक आर्थिक पृष्ठ और धार्मिक पृष्ठभूमि आया करती है, तो इसका ऑप्शन जो है सी होना चाहिए, socio economic status and religious background, ठीक ना, इसकी जागरूकता आवश्यक है। लेट्स सी, बिल्कुल सही आंसर है, सी आंसर ही है इसका, सो वन मार्क्स। चलिए अगला सवाल। The anti anxiety drug is a drug whose primary behavioural effect is the reduction of anxiety but function as a central but it functions as a central nervous system. अब देखिए भैया, ये जो क्वेश्चन है ये pedogogy सेक्शन से कम दिख रहा है और ये बायो सेक्शन से ज़्यादा आया है। ऐसे क्वेश्चन एक आए ही है, एक क्वेश्चन इस तरीके का आया ही है जो थोड़ा सा बायो से रिलेट है। इवन इन लोगों ने कान की सबसे छोटी हड्डी भी पूछ ली थी कि कान की सबसे छोटी हड्डी जो होती है वो कहाँ पे हुआ करती है, स्टेपीज, है ना। उन लोगों ने ये पूछा था कि बीच में होती, किनारे होती। एक क्वेश्चन इसका बायो का भी इन लोगों ने दिया था। लगभग हर पेपर में एक क्वेश्चन इन लोगों ने बायो से मिलता जुलता पहुँचा है। क्या कर रही है एंटी एनएक्साइटी? एनएक्साइटी का मतलब होती चिंता, एंटी मतलब चिंता को कम करने वाली, जो प्राथमिक एंटी तनाव, तनाव को कम करने वाली एक दवा है जिसका प्राथमिक व्यवहार प्रभाव को तो कम करता है, मगर यह केंद्रीय तंत्रिका तंत्र C M, C N S के रूप में कार्य करता है। ओके, तो anti anxiety drug C N S के रू-, सी एन एस के रूप में कार्य करता है। देखिए यहाँ पर ये पूछा जा रहा है, अब इंग्लिश में ये क्वेश्चन ज़्यादा, ए, सही है कि ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के साथ क्या करता है। Number one, central nervous system को उत्प्रेरक कर देता है। दूसरा, डिप्रेसेंट अवसादक कर देता है, ओके, उत्तेजक कर देता है, या एक तरीके से सेंट्रल नर्वस सिस्टम के लिए ये जो है, अ, संशोधक का कार्य करता है।
तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए यहाँ पे कि एंटी एनएक्साइटी मतलब हमारे शरीर को ये आराम देगी, चिंता से मुक्त करेगी, हमें नींद आने लगेगी एक तरीके से। तो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम एक्टिवेटर तो नहीं होगा, क्योंकि एक्टिवेट करता तो हम और ज़्यादा चिंता में आ जाते। एक्टिवेटर उत्तेजक, स्टिमुलेंट उत्तेजित भी नहीं करेगा। संशोधक भाई सेंट्रल नर्वस सिस्टम में संशोधन कैसे कर लोगे आप? ऐसी कोई दवाई नहीं बनी है कि चिंता को बदल दे, कि आप कोई दूसरी चिंता सोच रहे हो और वो दूसरी चिंता को उससे रिप्लेस कर दे तो कुछ आ जाए। हम्म तो ये भी नहीं है। हाँ, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ठप कर सकता है, जैसे ड्रिंक करने पर, शराब पीने पर सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो होता है वो क्या हो जाता है, वो ठप हो जाता है, एक तरीके से डिप्रेस हो जाता है, उस पर काम करना कम कर देता है, सिग्नल्स धीरे जाने लगते हैं। सो मे बी इसका आंसर अवसादक होना चाहिए, यानी डिप्रेसेंट होना चाहिए। इंग्लिश में ज़्यादा क्लियर हो रहा है डिप्रेसेंट, सो एग्जैक्टली डिप्रेसेंट ही इसका आंसर है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन, चलिए कितने लोग जुड़े हुए हैं? तीन लोग जुड़े हुए हैं, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन जो है, which of the following mainly causes children to fail in examination? इनमें से कौन सी चीज फेल होने का कारण बनती है? यस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसा नहीं कि कहीं, अ, varg 1 2 या 3, ये हर जगह के लिए कॉमन है। फेल होने का कारण, परीक्षाओं में असफल होने का कारण, कक्षा का परिवेश, शारीरिक शक्ति, ओके, परीक्षा का डर, and lack of patience during examination. बताइए, कक्षा का परिवेश, अरे भैया कक्षा का परिवेश फेल होने का कारण नहीं है। शारीरिक शक्ति,
परीक्षा के दौरान धैर्य की कमी।
परीक्षा के दौरान धैर्य की कमी। देखिए अगर आप अपने लिए बात कर रहे हैं इसको, तो ये बात मैं सही मान सकता हूँ, क्योंकि हम लोगों के लिए ये बात एकदम सही फिट बैठती है। बट बच्चे के लिए आपने सुना होगा कि बच्चे, एडोलसेंट एज के बच्चे परीक्षाओं के पहले ही फांसी लगा करके या कुछ, अ, एक्ट करके जो होते हैं अपने आप को हार्मफुल कर लेते हैं।
Fear of examination.
Exactly exactly. तो यहाँ पर जो है अगर चाइल्ड साइकोलॉजी के हिसाब से सोचा जाए तो आंसर फियर ऑफ एग्जामिनेशन है, ठीक है ना। परीक्षाओं में असफल होने का कारण फियर ऑफ एग्जामिनेशन होना चाहिए। धैर्य की कमी जो है इसके बाद में आता है अगर वो परीक्षा देना शुरू कर देता है। तो बहुत सारे बच्चे फियर ऑफ एग्जामिनेशन की वजह से जो होते हैं डर जाते हैं। एग्जाम का एक बहुत बड़ा फियर पहले बनाया जाता रहा है, अब तो बहुत, अ, कम हो गया एग्जाम का फियर, बट पहले आप फील करिए कि एग्जाम का फियर बहुत ज़्यादा हुआ करता रहा है, ठीक ना। एग्जाम को ऐसा सोचा जाता था। करेक्ट आंसर है फियर ऑफ एग्जामिनेशन, परीक्षा का डर। यस, तो यह बढ़िया क्वेश्चन है, 1 मार्क्स।
चलिए अगला क्वेश्चन कहते हैं कि यस, अगला क्वेश्चन लर्निंग बाय डूइंग। भाई क्या बात है, अच्छा क्वेश्चन है। लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना। करके सीखना तब होता है जब अधिगम निम्न होता है। करके सीखना कैसा शिक्षण होता है? करके सीखना शिक्षक केंद्रित बिल्कुल नहीं भैया, बाल केंद्रित होती करके सीखना। अब बाल केंद्रित तो ऑप्शन नहीं है। ओके, रेलेवेंट एंड प्रैक्टिकल, प्रासंगिक एवं व्यवहारिक। ओके, निष्क्रिय पैसिव कहाँ होता है?
यही होना चाहिए।
पैसिव तो होता ही नहीं है भैया। पैसिव की बस माँ साहब जो हैं भाषण दिए पड़े हैं, बच्चे सो रहे हैं, वो हो जाएगा पैसिव। थ्योरेटिकल तो थ्योरेटिकल तो होता नहीं है। Okay, rote and rote and didactic, okay, रटना और या शिक्षाप्रद, तो शिक्षाप्रद तो होता है मगर रटने की कहीं बात नहीं होती है। रेलेवेंट, तो इसका करेक्ट आंसर जो लग रहा है मुझे ये होना चाहिए इसका, relevant and practical. So let's see the answer exactly. आप यस माइक ऑफ कर लीजिए, आपका जो माइक है चौहान, शायद आप, माइक शॉर्ट हो रहा है आपका, आपकी आवाज़ जो है बिल्कुल नहीं आ रही है और करकराहट आ रही है। So relevant and practical exactly, तो इसका बिल्कुल सही आंसर है रेलेवेंट एंड प्रैक्टिकल। आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख सकते हैं यदि आवाज़ ना आ रही हो तो। चलिए अगला question, children who deviate considerably from the normal children are known as. ऐसे बच्चे जो होते हैं जो नॉर्मल सामान्य बच्चों से बहुत हटके हुआ करते हैं, उन बच्चों को हम क्या बोलते हैं? ऑस्टिक स्वपरायण बच्चे, autistic autistic children, abnormal children असमान बच्चे,
Sir exceptional children.
असमान बच्चे, इंटेलिजेंट एक्सेप्शनल असाधारण बच्चे।
फोर्थ
यस, तो देखते हैं नाम में क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि
फोर्थ ऑप्शन असाधारण बच्चे।
ओके लेट्स सी, जो यहाँ पर कहा गया है कि सामान्य बच्चे से काफी हटके, देखिए सामान्य बच्चे से नॉर्मल स्टूडेंट से थोड़े से हटके, जो नॉर्मल नहीं है, जो नॉर्मल नहीं है सामान्य बच्चे से हटके, विच डिविएट कंसिडरेबली, जो नॉर्मल बच्चों से थोड़े से हटके होते हैं, तो भैया नॉर्मल से हटके तो एबनॉर्मल ही होना चाहिए, नॉर्मल से हटके, ओके, नॉर्मल से हट करके हटके जो बच्चे होते हैं, तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर दिया है एक्सेप्शनल चिल्ड्रन। ओके, तो नॉर्मल से हटके एबनॉर्मल। ओके, अब देखिए यहाँ पे हिंदी सपोर्ट कर रही है, साधारण का उल्टा असाधारण होता है, तो असाधारण के हिसाब से आंसर एक्सेप्शनल जाएगा। एबनॉर्मल क्यों नहीं हुआ, यहाँ पर मेरा आंसर गलत हो गया, मैं इंग्लिश पे चला गया, ओके, मैं ग्रामर पे खेल गया, तो मेरा आंसर गलत हो गया यहाँ पे, इसलिए क्योंकि एबनॉर्मल का मतलब जो है वो कहलाएँगे अक्षमता वाले बच्चे, मतलब कि डिसेबल्ड चिल्ड्रन। तो यहाँ पर डिसेबिलिटी की बात नहीं की जा रही है, यहाँ पर बच्चे जो काफ़ी हटके होते हैं, बट यहाँ डिसेबिलिटी की बात नहीं कही है, तो जो काफ़ी हटके होते हैं उनको लिख लीजिए एक्सेप्शनल। अब यहाँ पर इसको अपने नोट्स में,
देखो अभी ऐसी होती है ऑनलाइन पढ़ाई।
इसको जो है आप जो इसको जो है आप बना लीजिए आप एक्सेप्शनल चिल्ड्रन।
ये ऐसी होती है ऑनलाइन।
माइक ऑफ कर लीजिए प्लीज़, इसको एक्सेप्शनल चिल्ड्रन बोला करते हैं। ये है एक्सेप्शनल चिल्ड्रन, ओके, असाधारण बच्चे। और इसको कॉपी में लिख लीजिए कि जो बच्चे हटके होते हैं। अब देखिए यहाँ पर इंग्लिश में नॉर्मल था तो नॉर्मल का जो एंटोनिम बनेगा, जो विलोम बनेगा, वो एबनॉर्मल बनेगा, बट एबनॉर्मल का मतलब यहाँ अक्षमता से आ जाएगा, इसलिए अक्षमता की बात नहीं की गई है, इसलिए इसका आंसर है असाधारण बच्चे, एक्सेप्शनल चिल्ड्रन, करेक्ट आंसर। चलिए next Next question देखते हैं, question number eight.
Good explain sir.
Gender refers the constructed difference in person. व्यक्तियों में, व्यक्तियों में खाली स्थान उत्पन्न भिन्नताओं को लिंग जेंडर संदर्भित करता है। आप माइक प्लीज ऑफ कर लीजिए, बहुत ज़्यादा नॉइस होता है, वीडियो रिकॉर्ड होगा तो और ज़्यादा आएगा। जब आपको आंसर देना हो तो प्लीज़ आप ऑन करके बात करिएगा। चौहान साहब माइक ऑफ कर लीजिए।
सर फोर नंबर सामाजिक रूप से।
ओके, देखते हैं। Gender refers the constructed difference in person.
Fourth option.
Okay okay okay, gender की बात की गई है।
चार नंबर।
जेंडर जो है व्यक्तियों में उत्पन्न भिन्नताओं को संदर्भित करता है। तो व्यक्तियों में उत्पन्न भिन्नताएँ हैं उनको जेंडर संदर्भित करता है, लिंग जेंडर संदर्भित करता है। पहला एजुकेशनली, अरे भैया एजुकेशनली में जेंडर से कोई भिन्नता संदर्भित नहीं होती है, बिल्कुल गलत। इमोशनली जेंडर तो दोनों में ही काम करता है, इमोशनली इसमें भी नहीं है। एंड अब यहाँ पर जो आंसर है वो है बायोलॉजिकली एंड सोशली। तो बायोलॉजिकली भी जेंडर जो होता है वो होता है, और सोशली जो है जेंडर होता है। मगर अब देखना पड़ेगा, gender refers the constructed difference in person, व्यक्तियों में उत्पन्न भिन्नताओं। देखिए अब यहाँ पर अब इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से आप पढ़िए। एक है constructed difference, constructed, mic off कीजिए, देखिए मैं बोल नहीं पा रहा हूं, प्लीज माइक ऑफ कर लीजिए। यस मिथिलेश जी, धन्यवाद। तो यहाँ पर बात हो रही है कंस्ट्रक्टेड डिफरेंस की। कंस्ट्रक्टेड मतलब क्या है? अब देखिए अगर अब बच्चे यहाँ पे बायोलॉजिकली भी डिफरेंस दे करके आएँगे, क्यों? क्योंकि कोई बच्चा है अगर वो बाई बायोलॉजिकली मेल और फीमेल पैदा हुआ है, तो भैया उसमें बायोलॉजिकली जेंडर डिफरेंस है, हम इस बात को स्वीकार करते हैं। बट याद रखिएगा वो जो डिफरेंस है वो कंस्ट्रक्टेड नहीं है, वो कंस्ट्रक्टेड नहीं है, मतलब बनाया गया डिफरेंस नहीं है। एक तो जेनेटिकली डिफरेंस है, यस, तो मेल फीमेल लड़का लड़की होना ये कौन सा डिफरेंस है? ये बाई बर्थ यानी पैदा होते के ही डिफरेंस है, जेनेटिकली डिफरेंस कहला जा सकता है। बट कंस्ट्रक्टेड मतलब कि आपने समाज में आने के बाद उसका जो डिफरेंस बना दिया कि लड़की हो तो हैवी काम नहीं कर सकती हो, बुलेट नहीं चला सकती हो, तो ये कंस्ट्रक्टेड डिफरेंस जो आया है मेरे ख्याल से ये सामाजिक कहा जाएगा। बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर बायोलॉजिकली लगाया होगा, बट ये मेरी नज़र में मुझे सामाजिक दिख रहा है। देखते हैं मेरा आंसर सही है या गलत है। यस, बिल्कुल सही बैठ गया। तो यहाँ पर देखिए कंस्ट्रक्टेड ने कितना बड़ा काम करके दिखाया है। कंस्ट्रक्टेड डिफरेंस मतलब कि बनाया गया, जो आकर के हम कंस्ट्रक्ट कर देते हैं। ओके, यस, तो सामाजिक रूप से। चलिए, ओहो, अगला क्वेश्चन तो बिल्कुल कहना चाहिए कि लड्डू क्वेश्चन है भाई, देखते ही समझ में आ रहा है। The psychologist who conducted experiments, yes बिल्कुल सही, प्रयत्न त्रुटि है ना, भूल एवं सुधार का सिद्धांत भी इसको कहते हैं, ट्रायल एंड एरर थ्योरी भी कहते हैं।
Thorndike
ऐसे साइकोलॉजिस्ट जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, trial and error theory, learning theory बताई थी।
बिल्ली के उपयोग किए थे।
यस यस यस, हम्म, थॉर्नडाइक की बिल्ली वाला स्टिमुलेशन सिद्धांत। क्यों भाई, बिल्ली का यूज किया था ना इन्होंने? यस, तो आंसर जो है थॉर्नडाइक। क्लियर है?
यस सर.
हाँ चलिए, तो थॉर्नडाइक, थॉर्नडाइक ने किस पे अपनी कंडीशनिंग किस जानवर पे दिखाई थी बताइए?
कैट,
दिल्ली पर।
बिल्ली पर, बिल्कुल सही। थॉर्नडाइक की बिल्ली और पावलाव का,
कुत्ता।
कुत्ता,
बिल्कुल सही, पावलाव का कुत्ता, बिल्कुल सही,
डॉग।
स्किनर का चूहा, कोहलर का चिंपैंजी।
पावलाव का कुत्ता। अरे क्या बात है भैया, पूरी तैयारी है आपकी, बहुत बढ़िया। कोहलर का चिंपांजी, अरे बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल सर, चिंपांजी, कोहलर का चिंपांजी, ठीक ना।
सर आशीर्वाद प्रदान कीजिए।
और स्किनर का,
स्किनर का चूहा और कबूतर।
स्किनर का चूहा व कबूतर, बिल्कुल सही। लिख लीजिए, चूहर का चूहा व कबूतर। ये सब क्या किया गया था इस पे, इन सब पे कंडीशनिंग की गई थी, समझ गए ना। इनको सिचुएशन में फंसा करके इनके व्यवहार का अध्ययन किया गया था, उसको बोलते हैं कंडीशनिंग। और इनके सबके सामने उत्प्रेरक रखा गया था। उत्प्रेरक मतलब लालच के लिए जो चीज़ लटकाई जाती है उसको उत्प्रेरक बोलते हैं, इंग्लिश में उसको स्टिमुलेट बोलते हैं। जैसे मछली का चारा, मछली को पकड़ने के लिए जो आप उसका चारा इस्तेमाल करते हैं वो कहलाता है उसके लिए स्टिमुलेट या उत्प्रेरक, है ना। और उत्प्रेरक दे करके कंडीशनिंग कराई जाती है। कंडीशनिंग मतलब उनको ऐसी व्यवस्था में फंसाया जाता है और फिर उनके व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, है ना। तो ये थे, लिख लीजिए कॉपी में, थॉर्नडाइक की बिल्ली है, कोहलर का चिंपैंजी है, ठीक ना।
कोहलर के से काला, और काला होता है चिंपैंजी, ठीक है ना? यस। स्किनर का, स्किनर का चूहा और कबूतर है, और पावलोव का कुत्ता। चलिए जी, अच्छा सवाल था ये, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह आता है। ओके चलिए भाई, अगला क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं क्या कह रहा है। The learning that happens in the formal environment, औपचारिक वातावरण में होने वाली learning okay is studied by. औपचारिक वातावरण में जो लर्निंग होती है उसको कौन पढ़ता है? एंथ्रोपोलॉजिस्ट। अरे भैया मानव विज्ञानी काहे को पढ़ेंगे?
एजुकेशनल साइकोलॉजिकल शिक्षा मनोवैज्ञानिक
यस बेटा, यस बोलिए। हम्म, शिक्षा मनोविज्ञानी आपको ऑप्शन देखते हैं। एंथ्रोपोलॉजिस्ट नहीं, नहीं मानव विज्ञानी नहीं करेंगे।
एजुकेशनल
ओके, एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट, हाँ शिक्षा मनोविज्ञानी बिल्कुल उनका काम ही है अध्ययन के तरीके को पढ़ना। क्लिनिकल नैदानिक मनोविज्ञानी, भाई ये तब जाता है इंसान जब उसके दिमाग में कोई प्रॉब्लम आती है, तब जो है नैदानिकी मनोविज्ञानी जो है तब ये जाया करते हैं। ओके, सामाजिक मनोविज्ञानी ये तो सोशल फिजियोलॉजिस्ट हैं जो समाजवाद का अध्ययन करते हैं। तो उपलब्ध ऑप्शनों में से मुझे सबसे सही लग रहा है एजुकेशनल। देखते हैं एजुकेशनल जो है वो सही है कि नहीं। आप माइक बंद कर लीजिए, आपकी बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है जिन्होंने माइक चालू किया अभी अभी। राज चौहान जी आपका माइक बहुत शॉर्ट हो रहा है, है ना, बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, तो इस आपकी आवाज़ नहीं आ रही है। आप ऑप्शन अपना है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। करेक्ट आंसर इसका है एजुकेशनल साइकोलॉजिस्ट।
सर संस्कृत में ग्रामर कितने मार्क्स की आती है सर?
एजुकेशनल संस्कृत में ग्रामर कितने मार्क्स की आएगी? संस्कृत की मुझे जानकारी ज़्यादा नहीं है, मगर जैसे बाकी पेपर बनेंगे वो वैसे पेपर बनेंगे।
जी
ओके, तो जैसे जो आपका मेन विषय है उसमें थर्टी क्वेश्चन आएंगे, तो मेरी हिसाब से मुझे लग रहा है जो पंद्रह क्वेश्चन आएंगे आपके मेन जो आपके सब्जेक्ट के हैं, समझ गए ना?
जी। जी सर जी सर।
और पंद्रह क्वेश्चन आपके रहेंगे संस्कृत की pedogogy के, ठीक है?
जी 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 सर।
हाँ, तो आपका ctet का जैसा पेपर आता है, ctet का केंद्रीय परीक्षा वाला, उसको देख लीजिए, उसी हिसाब का पेपर बनेगा।
सर pedogogy सभी विषय करवा दीजिए सर, मेरा मानना है कि pedogogy सभी विषय करवा दीजिए, मैं सब्जेक्टिव कर लूंगा।
देखिए मेरे पास जितना समय है तो मैं उतने समय दे करके बीच बीच में आता रहता हूँ, और मेरी वीडियो बने हुए हैं। जैसे अब मेरे को संस्कृत की pedogogy तो नहीं आती है, मुझे मैथ की pedogogy आती है, मुझे हिंदी की pedogogy आती है, मुझे विज्ञान की pedogogy आती है, मुझे है ना साइंस की pedogogy आती है, गणित की pedogogy आती है।
सर शाम को कितने बजे क्लास रहती है?
कोई टाइम नहीं है शाम का, मुझे जब फ्री हो जाता हूँ तो मैं आपको मैसेज कर दिया करूँगा, और अगर ऐसा होगा तो अपन लोग शाम का एक टाइम टेबल बना लेंगे, है ना?
Yes sir,
तो सात
जी सर।
yes sir.
बजे से आठ बजे के आसपास में कुछ कुछ जितना भी मेरे पास टाइम है, ठीक ना?
Yes sir yes sir.
वो मैं कर दिया करूँगा, क्योंकि मेरे दिन भर खुद भी।
सर मैं ग्रुप में नहीं जुड़ा हूँ सर, मैं ग्रुप में नहीं जुड़ा हूँ। एक मध्य प्रदेश में आया था ग्रुप में तो मैं लिंक हो गया था, बाकी ग्रुप में नहीं।
सर ये मैंने मैंने लिंक प्रोवाइड कराई थी सर इन लोगों को।
ठीक है ठीक है ठीक है, इन सबको लिंक दे दीजिए, इनको जोड़ दीजिए, इनको जोड़ दीजिए, ठीक ना।
Thank you sir. ठीक है सरकार।
जी सर, क्वेश्चन नंबर 11 की बात करते हैं। Which profession is, which profession is uses aptitude test most? इसमें से कौन सा प्रोफेशन जो है uses the aptitude test most? किस पेशे में अभिवृत्ति जांच का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ओके, अभिवृत्ति जांच का उपयोग में किया जाता है, मतलब बंदे के अंदर की एटीट्यूड क्या है उसको पहचानना सबसे ज्यादा किस में यूज किया जाता है। एटीट्यूड अंदर का क्या है, उसकी अभिवृत्ति कैसी है, है ना। कहीं क्रिमिनल एप्टीट्यूड का तो वो बंदा नहीं है कि हमेशा क्राइम करना चाह रहा हो, उसके मन में हमेशा शैतानी चल रही हो। तो गाइडेंस काउंसलर, ये जो होते हैं, ये जो लोग होते हैं, ये बहुत बात करते हैं।
गाइडेंस।
Number one option.
Exactly exactly. तो ये लोग बहुत बात करते हैं। गाइडेंस परामर्शक के बाद आता है डॉक्टर, वकील, डॉक्टर्स का नंबर, ये थोड़ी सी अपने मरीजों से बातचीत करते हैं। वकील कहीं से कहीं तक अभिवृत्ति को नहीं नापता है। इंजीनियर का तो मतलब ही नहीं है अभिवृत्ति से, मशीनों से डील करता है, उसे कोई मतलब नहीं है अभिवृत्ति से। तो इसका ऑप्शन एक होना चाहिए करेक्ट आंसर। देखते हैं, करेक्ट आंसर बिल्कुल सही है, एक answer first, guidance and counsellor, ठीक है ना। तो अब जैसे ये जो pedogogy है ये कहलाती है प्रयोगात्मक pedogogy, जिसमें आपको कुछ रटना नहीं है, बस आपको अपना प्लेन वाला दिमाग लगाना है। बट दिमाग लगाते समय थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि हमें बच्चों के हिसाब से भी कुछ क्वेश्चन, जैसे अभी आया था क्वेश्चन ऊपर आया था कि परीक्षा का डर वाला, तो वो उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो मार्गदर्शन परामर्शक हो गया। चलिए जी क्वेश्चन नंबर 12 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 क्या है? Which of the following theories of motivation does not focus anyway on biological aspect और एंड नीड्स? इनमें से कौन, निम्न में से प्रेरणा का कौन सा सिद्धांत, मतलब मोटिवेशन की थ्योरी की बात हो रही है, प्रेरणा का कौन सा सिद्धांत जैविक पहलुओं और आवश्यकताओं पर किसी भी प्रकार से ध्यान नहीं देता है? जैविक पहलू, biological need, okay, biological aspect and need, खाना खाना है ना, पानी पीना, प्यास लगना, इसमें से कौन सा सिद्धांत है जिसमें से ये जो है किसी भी प्रकार का ध्यान नहीं देता है? तो मैं कहूँगा अगर आप इसको पढ़ करके आए हैं, शुद्ध रट्टा क्वेश्चन है, अगर आप इसको रट करके आए हैं, इसकी थ्योरी आप पढ़ करके आए हैं, तो ये आपको बन जाएगा। अब देखिए मैं कोशिश करता हूं कैसे कहेंगे। ड्राइव थ्योरी, ड्राइव थ्योरी से ना नाम से कुछ पता चल रहा है कि कौन सी थ्योरी है। ड्राइव एक मनोवैज्ञानिक थे, अगर आपने पढ़ के आए हैं तो आपको पता होगा कि ये बायोलॉजिकल नीड पर ध्यान देते थे कि नहीं देते थे। याद करना, आपको देखना है, ज्ञान केंद्रित नहीं करता। आवश्यकताओं के सिद्धांत का पदानुक्रम सिद्धांत, भाई ये तो है ही नहीं है, ये तो गारंटी है।
क्यों है गारंटी? ये हायरार्किकल थ्योरी है। हायरार्किकल थ्योरी में दो थ्योरी बताई गई थी, एक नीचे से लेके ऊपर की ओर, एक ऊपर से लेकर के नीचे की ओर, ठीक ना। तो ये थ्योरी तो हो ही नहीं सकती है। देन है मैनिफेस्ट नीड्स थ्योरी, प्रतिच्छता को सिद्धांत की आवश्यकता होती है। एंड अगला है इंस्टिंक्ट थ्योरी, वृत्ति सिद्धांत। तो अब तीन ऑप्शन आपके पास है, शुद्ध बात है भैया, तुक्का लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। हमने भी इस तरीके की Pedogogy, ये वाली Pedogogy इतनी ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ी है। हमने थ्योरीज ऑफ मोटिवेशन का ये वाला पॉइंट जिसमें बायोलॉजिकल एस्पेक्ट है, थ्योरी ऑफ मोटिवेशन प्रेरणा के सिद्धांत के टाइप पढ़े हैं, परंतु इसकी जानकारी हमको नहीं है। वृत्ति का सिद्धांत, इंस्टिंक्ट, इंस्टिंक्ट मतलब एकदम से थोड़ा सा क्लिक सा होना, वृत्ति। बताइए क्या होगा, आप लोग बताइए।
इसका तीसरा नंबर होना चाहिए।
तीसरा manifest,
प्रत्यक्ष को सिद्धांत की आवश्यकता होती है sir.
okay, manifest needs theory, hmm,
Manifest needs theory शायद मेरा अंदाजा।
ओके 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 ओके. जैविक पहलुओं पर ध्यान नहीं देना है, जैविक पहलू पर ध्यान नहीं देना है मतलब बायोलॉजिकल एस्पेक्ट पर ध्यान नहीं देना है। तो मोटिवेशन एक तरीके से यहाँ पे ये है कि आपको बाकी चीज़ों से मतलब नहीं है, जैविक पहलुओं से कोई मतलब नहीं है, जो आपके सामने आ रहा है उसी से आप मोटिवेट हो जाओगे। तो बिल्कुल सही मुझे लग रहा है कि मैनिफेस्ट होना चाहिए, क्योंकि बात प्रत्यक्षता की की जा रही है। ओके, वृत्ति सिद्धांत के बारे में कोई जानकारी नहीं है, ड्राइव सिद्धांत के बारे में कोई जानकारी नहीं है, पदानुक्रम वाला क्वेश्चन मुझे पता है, पदानुक्रम थ्योरी है ही नहीं है इसका आंसर। ओके, बायोलॉजिकल से उसका कोई रिलेशन है नहीं पदा, पदानुक्रम थ्योरी का। तो मैनिफेस्ट सिद्धांत इस पे तुक्का लगाएँगे, देखते हैं क्या आंसर है। क्या बात है भाई, बिल्कुल सही हो गया अपना आंसर, मैनिफेस्ट थ्योरी, एक नंबर उड़ा के ले गए अपन। ठीक है, चलिए अगला question, which of the following is not considered as cognitive form of learning. Cognitive या तो संज्ञानात्मक कहलाता है इसको। निम्न में से कौन सा चीज एक संज्ञानात्मक रूप नहीं माना जाता है? ओके, निम्न में से किसको संज्ञानात्मक रूप नहीं माना जाता है? ओके, तो देखिए पहला है प्रकृत प्र, प्रत्याधिकृत अनुबंधन, विकेरियस कंडीशनिंग, पहला है विकेरियस कंडीशनिंग। ओके, दूसरा है अव्यक्त अधिगम, लेटेंट लर्निंग, संज्ञानात्मक, भाई संज्ञानात्मक को नहीं माना जा रहा है, संज्ञानात्मक रूप नहीं मानना है। संज्ञानात्मक का मतलब क्या होता है? किसी चीज को करना, फिर धोखा खाना और उससे संज्ञान लेना, उससे ज्ञान प्राप्त करना। मतलब एक बार हाथ जल गया किसी लाल चीज से, फिर उसके बाद दूसरी बार कोई भी लाल चीज देखते थे तो बड़े सावधानी से उसके साथ डील करते थे, वो कहलाएगा संज्ञानात्मक ज्ञान। ओके, विश्लेषणात्मक अधिगम, विश्लेषणात्मक अधिगम जो होता है संज्ञानात्मक ज्ञान देता है, वो संज्ञान दिया करता है। लेटेंट लर्निंग, अव्यक्त अधिगम जो होता है वो भी संज्ञानात्मक ज्ञान देता है। बेटा इसको क्लोज कर दे।
ओके ओके, लेटेंट लर्निंग अव्यक्त अधिगम भी संज्ञानात्मक ज्ञान देता है। क्लासिकल कंडीशनिंग बिल्कुल अलग चीज थी, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत बिल्कुल अलग ही आया था। ओके, क्लासिकल कंडीशनिंग शास्त्रीय अनुबंध अनुबंधन का सिद्धांत ये बिल्कुल अलग ही आया हुआ था। ओके, और क्लासिकल कंडीशनिंग जो थी वो स्टिमुलेट यानी कि उत्प्रेरक दे करके कराई जाती थी, उसे संज्ञानात्मक से नहीं जोड़ा जा सकता था, वो एक प्रकार का उत्प्रेरक सिद्धांत था। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर आप लोग बताइए क्या होना चाहिए, आप लोग व्यक्त करें आपका आंसर, बोले क्या है आंसर? प्रत्याधिकृत, लेटेंट, ऑब्जर्वेशनल या क्लासिकल कंडीशनिंग? विश्लेषणात्मक तो देगा, विश्लेषणात्मक, मगर यहां कह रहा है कि माना नहीं जाना चाहिए संज्ञानात्मक रूप में। आंसर देंगे कि नहीं देंगे बताइए जल्दी से।
वन।
वन, प्रत्याधिकृत अनुबंधन, विकैरियस कंडीशनिंग आपने पढ़ी है क्या, कुछ जानकारी है आपको?
नहीं सर, तुक्का।
तुक्का है, ओके। चलिए, तो अगर मुझे लग रहा है इसका आंसर जो है, जो मेरी जानकारी में अगर गलत, विकैरियस कंडीशनिंग मैंने भी नहीं पढ़ी है, ओके, मुझे आंसर जो है क्लासिकल कंडीशनिंग जो मैंने पढ़ा उसके हिसाब से लगा, क्योंकि क्लासिकल कंडीशनिंग में संज्ञान की बात नहीं होती है, वो अलग ही थ्योरी है। सो देखते हैं इसका आंसर, यस सही निकल गया, इसका आंसर करेक्ट है, इसका क्लासिकल कंडीशनिंग।
जी सर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं। Which of the following principle can be used to make the student curious about the topic? इसमें से कौन सा प्रिंसिपल सिद्धांत इस्तेमाल किया जाता है बच्चों को किसी विषय के बारे में उत्सुक बनाने के लिए? उत्सुक बनाने के लिए कौन सा सिद्धांत किया था? ऑलरेडी नो, पहले से पता, विलिंग टू नो, जानने की इच्छा, नॉट विलिंग टू नो, जानने की इच्छा ना होना, डोंट नो, ओके, पता ना होना। देखिए भैया, जानने की इच्छा ना होना और पता ना होना, ये तो बिल्कुल बात गलत है। इसमें बच्चा कहाँ, यस एग्जाम इसमें टू सही लग रहा है, विलिंग टू नो, तो ये प्रैक्टिकल साइकोलॉजी का क्वेश्चन है।
जानने की इच्छा, ऑप्शन नंबर टू सही।
और देखते हैं विलिंग टू नो, तो इसमें कोई पढ़ के गया कोई ना पढ़ के गया वाली बात नहीं है, हर कोई किसको सही करके आएगा। विलिंग टू नो, जानने की इच्छा है तो आपके अंदर इंटरेस्ट रहेगा, तो आप जानने की इच्छा रखेंगे और उत्सुक रहेंगे, ओके, क्यूरियस रहेंगे। चलिए जी अगला question, which of the following statement true regarding the constructivist classroom? Constructivist का मतलब क्या होता है? रचनावादी कक्षा। ओके, रचनावादी कक्षा मतलब नई नई चीजें डिस्कस होंगी, नई नई चीजें कंस्ट्रक्ट की जाएंगी, है ना, एक तरीके से कौन सी thinking, critical thinking, yes, constructivist classroom. Okay, निम्न में से कौन सा कथन रचनावादी कक्षा के लिए सत्य है? फर्स्ट, The classroom environment is is intellectually emotionally and physically safe कक्षा का वातावरण भौतिक, भावनात्मक एवं बौद्धिक, भावनात्मक एवं भौतिक रूप से सुरक्षित होना चाहिए। हम्म सपोर्टिव तो है बात। अगला the learning process lack structure अधिगम प्रक्रिया में संरचना का अभाव होता है। अब भाई रचनावादी की बात कर रहे हैं और संरचना में अभाव कह देंगे, नो बिल्कुल नहीं। क्यों नहीं? रचनावादी क्लास है तो सारी तैयारी पहले से हो जाएगी, ऐसा नहीं है। है ना? सारी तैयारी पहले से पहले से हो जाएगी तो ये गलत बात है। Next student student interaction have no role play in the constructivist classroom बिल्कुल गलत। अगर आप कंट्रस्ट कंस्ट्रक्टिविस्ट की बात करते हैं, रचनावादी की बात करते हैं तो बच्चों बच्चों में गजब इंटरेक्शन होगा, एक दूसरे से डिस्कस करेंगे, कुछ नई नई चीज़ बनाने का प्रयास करेंगे तो ये भी मुझे गलत लगता है। The method of method of instruction is purely didactic in classroom रचनावादी की बात कर रहे हो मेथड ऑफ़ इंस्ट्रक्शन निर्देश की विधि नो निर्देश की विधि नहीं होगी, मिलजुल करके काम करने की विधि होगी तो इसका जो ऑप्शन है बौद्धिक, भावनात्मक और भौतिक रूप से सुरक्षित होनी चाहिए।
Option number 1 और
ओके यस तो करेक्ट आंसर इसका ए होना चाहिए, देखते हैं।
जी।
15 का आंसर है ए।
जी सर।
चलिए तो फिफ्टीन क्वेश्चन हो गए हैं, करने की इच्छा तीस थी बट स्पीड काफ़ी स्लो रखी है। तो आज फिफ्टीन क्वेश्चन ही करेंगे, शाम की क्लास यदि मैं लगाऊँगा तो आपको बाकी के पंद्रह क्वेश्चन आपको करवाऊँगा, ठीक है ना। और आप लोग अपने क्लास में रिव्यूज़ दे दीजिए कैसी लगी आप लोग को क्लास, क्योंकि इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे और जब लोग आएंगे तो मेरा भी मन करेगा पढ़ाने का, ठीक ना।
जी सर, बहुत बढ़िया लगी।
आप लोग अपने
जी, जी, सर।
रिव्यू मैं थोड़ी देर के लिए ओपन कर दूंगा आप लोग को ग्रुप, तो आप लोग उसमें लिख दीजिएगा, ठीक है।
जी, जी, सर।
जी सर।
चलिए जी, थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।
शाम कितने बजे रहेगी सर क्लास?
सर मैं बता दूंगा, ग्रुप में बता दूंगा आपको।
जी सर।
जी sir, thank you sir.
जी सर, नमस्कार जी।